पलोल में हतिन थाना पुलिस ने स्वास्ते विभाग की टीम के साथ विलकर संयूप छापे मारी की और इस दोरान 15 लाक रुपए की नकली दवाईया बरामत की गई दरसल हतिनी थाना प्रभारी सत्या नरायन ने बताया कि उन्हें मुक्बीर से सुचना मिली थी कि गाउं बाबुपूर स्थित एक मकान में नकली दवाईया भरी हुई है वही सूचना के अधार पर स्वास्ते विभाग को भी सूचित किया गया और स्वास्ते विभाग की टीम के साथ मोके पर संयुक छापे मारी की गई जहां एक मकान से 95 पेटी नकली दवाईयों से भरी हुई बरामद हुई वही मामले में स्वास्तेविभाग ने बताया कि ये दवाईयां कोरेक्स है तथा नकली है। ये दवाईयां व्यक्ति के स्वास्ते के लिए बेहत नुकसान दायक है। फिलहाल पुलिस ने अग्याद आरोपियों के खिलाफ मामला दर्च कर आगे की कारवाई शुरू कर दी है। पुलिस का कहना है कि आरोपि की गिरफतारी के प्रयास लगातार जारी है और जल्द ही आरोपि को गिरफतार कर आदालत में पेश किया जाएगा। हमारे बास बाबुपुर से मुपर खास की गुलागों पर सुचना मिली थी लगव काफी स्थारी पेटिया वन रेक्स वगरा जो दवायों की नशिले दवायों की वहार पेटिया रक्षे हुई है जिसकी सुचना पाकतर हम वहां मोक्के पर पूस्चे थे जो डोक्टरोवी सब्सक्राइब है जर्शाय जा रही है जिनके अभी पता जोई की जा रही है वही खिल के दवाई है उनको जल से जल पल्टका पता करके आज अधारत में पेश किये जाए हैं सर्वन में देखा गया कि एक्सपाट डेट है नहीं अभी प्रिट ना भी नहीं है दरसल करोना काल में जहां पहले ही वाईरस फैल रहा है वही इस तरह की नकली दवाईों की खेप मिलना एक बड़ी काम्याबी है क्योंकि अगर ये दवाईयां लोगों तक पहुंच जाती तो इस करोना काल में लोगों को और ज्यादा बीमारियों से गुजरना पड़ता औ और ऐसे में लोग डॉक्टरों को पूछे बिना ही खासी वगेरा की दवाई ले लेते हैं फिलहाल देखना होगा कि पुलिस आरोपियों को कब तक गिरफतार कर पाती है और उनकी खिलाब आगे क्या कारवाई होती है प्रतम तहलका के लिए पलवल से सौरव वर्मा की एसी ही समस्यां के समाधान के लिए तुरंत फोन करें साथ गंटों में 100% लाग गंटिक कार्ड के साथ वर्ल्ड फेमस बाबा अजमल खान मॉबाईल नमबर 98786-78629